हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं? आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ भी होंगे। आज चलिए त्रिकोणमिति से क्वेश्चन अगला देखते हैं। क्वेश्चन नंबर कितना होगा? सैंतालीस, फोर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन देखिएगा। फोर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन क्या कहता है? कॉस बीस डिग्री बटे साइन सत्तर डिग्री प्लस कॉस थीटा बटे साइन नाइन्टी डिग्री माइनस थीटा। अब इस टाइप का क्वेश्चन जब भी हमेशा बनाया जाएगा तो याद रखिएगा, इस टाइप का क्वेश्चन में हमेशा ऊपर नीचे अगर समान देखें, नीचे सत्तर दिखे अगर ऊपर बीस देखे, तो दोनों एक संख्या को समान करने के लिए हमेशा नाइन्टी में से किसी एक को तुलना करते हैं। तो इसका फार्मूला क्या होता है याद रखिएगा, नाइन्टी साइन नाइन्टी डिग्री और माइनस थीटा बराबर क्या होता है तो कॉस थीटा। क्योंकि नीचे साइन है तो ऊपर वाला वैल्यू चेंज करेंगे तो ये हमेशा किस रूप में चेंज हो जाएगा, तो साइन नाइन्टी डिग्री माइनस थीटा के रूप में चेंज करेंगे तो ये बन जाएगा मेरा क्या कि कॉस नाइन्टी डिग्री माइनस सत्तर डिग्री बटे हो जाएगा साइन सत्तर डिग्री, फिर प्लस होगा ऊपर कॉस का कॉस ही रहेगा कॉस थीटा, और नीचे sine ninety degree minus theta का मान क्या होता है कॉस थीटा, कॉस थीटा। तो ये कॉस से कॉस कट गया। अब इधर भी हो जाएगा मेरा क्या cos ninety degree minus theta, इसका मतलब साइन थीटा, तो ये बन जाएगा मेरा कितना साइन सत्तर डिग्री, अब बटे ये बन गया साइन सत्तर, अब प्लस इधर कितना हो गया वन, ये भी कट गया तो वन हो गया, वन प्लस वन कितना आ गया आंसर दो आ गया। मतलब फोर्टी सेवन नंबर का क्वेश्चन आंसर दो, ऑप्शन नंबर किस में चल जाएगा तो डी में चल जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन अड़तालीस क्या कर रहा है कि कॉट ए बराबर पंद्रह बटे आठ हो तो टेन टू ए का मान क्या होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लिख सकते हैं क्या कि कॉट ए बराबर दिया है पंद्रह बटे कितना आठ, तो कॉट का उल्टा टेन होता है, इसका उल्टा कर देंगे तो क्या बन जाएगा मेरा टेन ए बराबर आठ बटे पंद्रह, मतलब कॉट का जो वैल्यू है उसको हम पलट देंगे तो वो टेन का निकल जाएगा। अब पूछ रहा है किसका टेन टू ए का मान क्या होगा। यहाँ से एक फार्मूला हमेशा याद रखिएगा, ये टेन टू ए किस में काम करता है तो ट्वेल्थ में काम करता है। ये टेंथ में टेन टू ए का वैल्यू आपका नहीं मिलेगा, ट्वेल्थ में मिलेगा। टेन टू ए बराबर एक फार्मूला होता है टू टेन ए बटे one minus tan square A, ये हमेशा याद रखना पड़ेगा, सवाल आपका बन जाएगा। क्या कर रहा है टेन टू ए बराबर टू टेन ए बटे one minus tan square A, यानी टेन टू ए बराबर टू टेन ए बटे one minus tan square A. अब यहाँ पे हम सवाल को पुट कर देंगे, ये बन क्या जाएगा देखिएगा कि टू गुना टेन ए, टेन ए का मान आठ बटे पंद्रह, यहाँ लिख देंगे आठ बटे पंद्रह, फिर बटे one minus tan square A, ये होगा one minus tan square A यानी कि आठ बटे पंद्रह का क्या होगा होल स्क्वायर। तो यहाँ बन जाएगा आठ दूना सोलह बटे पंद्रह और नीचे भी इनका घाटा हो जाएगा, तो ये होगा वन माइनस चौंसठ बटे दो सौ पच्चीस बन जाएगा। अब यहाँ से वैल्यू लेके चलेंगे तो दो सौ पच्चीस में चौंसठ को घटा देंगे, ऊपर हो जाएगा मेरा सोलह बटे पंद्रह, अब बटे दो सौ पच्चीस माइनस चौंसठ, तो ये बन जाएगा कितना एक सौ इकसठ बटे दो सौ पच्चीस। अब इसको हमेशा गुना के रूप में ला सकते हैं, तो गुना के रूप में लाएंगे तो ये क्या बन जाएगा, देखिएगा कि सोलह बटे पंद्रह गुना दो सौ पच्चीस ऊपर चल जाएगा, दो सौ पच्चीस, अब बटे हो जाएगा मेरा कितना, एक सौ इकसठ, एक सौ इकसठ, पंद्रह से कट जाएगा पंद्रह बार में, सोलह गुना पंद्रह करेंगे तो ये बन जाएगा कितना, दो सौ चालीस बटे कितना, एक सौ इकसठ। जिस ऑप्शन में होगा वो हम आंसर दे सकते हैं। ऑप्शन नंबर किस में, तो ऑप्शन नंबर बी में इसका आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर आगे उनचास और पचास, क्वेश्चन उनचास और पचास दोनों को एक साथ देखते हैं। क्वेश्चन उनचास क्या कर रहा है कि कॉस सैंतीस डिग्री बटा साइन तिरपन डिग्री। अब कॉस सैंतीस और साइन तिरपन होगा तो याद रखिएगा यहाँ से डायरेक्ट हम आंसर वन कर सकते हैं कि cos 90 degree minus theta, अगर कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा तो 90 में तिरपन घटा देंगे तो कितना होगा मेरा सैंतीस के रूप में आएगा। तो इसलिए दोनों संख्या को चेंज नहीं करेंगे, किसी एक को चेंज करेंगे तो उसका मान क्या होगा। इस तरह का क्वेश्चन जैसे भी आ जाए समझ जाइएगा उसका मान क्या होगा, हमेशा एक होगा। अब एक कैसे होगा वो भी हम बताते हैं। ऊपर में अगर लिख सकते हैं कि कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा, अगर ऊपर सैंतीस है तो नीचे वाला तिरपन जो है वो थीटा का मान तिरपन लेके चलना पड़ेगा, तो ये बन जाएगा मेरा कितना तिरपन बटे नीचे जो संख्या दिखेगा वही छोड़ देंगे, तो ये बन जाएगा मेरा कितना साइन और तिरपन डिग्री। अब यहाँ आ गया cos 90 degree minus theta बराबर क्या होता है, cos 90 degree minus theta बराबर साइन थीटा होता है। तो अब इसका वैल्यू क्या बन जाएगा ऊपर साइन तिरपन डिग्री, अब बटे कितना होगा साइन तिरपन डिग्री। अब ये दोनों कट गया तो क्या वैल्यू आ गया एक आ गया। अब जिस ऑप्शन में रहेगा एक हम मार सकते हैं, ऑप्शन नंबर किस में, तो एक में। चलिए इसी के अगले क्वेश्चन पचास नंबर क्या करा है कि कॉस माइनस सत्रह पाई बटे थ्री। अब एक चीज़ याद रखना है कि कॉस माइनस एक्स बराबर कॉस एक्स होता है, या कॉस माइनस थीटा बराबर कॉस थीटा, मतलब ये मान अगर निगेटिव रहेगा तो क्या कहलाएगा, पॉजिटिव कहलाएगा। इसलिए इसको हम लिख सकते हैं क्या कि कॉस यानी सत्रह पाई बटे कितना थ्री। अब सत्रह पाई बटे थ्री को तोड़ के लिखेंगे तो ये बन जाएगा मेरा क्या cos six pi minus pi बटे थ्री। अब याद रखिएगा सिक्स पाई माइनस पाई बटे थ्री, इसको हम पूर्णांक के रूप में तोड़ सकते हैं। तो छः गुना तीन करेंगे अठारह, अठारह में एक जगह कितना बचेगा, अठारह में से एक चल जाएगा सत्रह, सत्रह पाई बटे थ्री हम तोड़ दिए। तो अब इसका वैल्यू बन जाएगा मेरा क्या कॉस पाई बाय थ्री। अब कॉस पाई बाय थ्री का मान कितना होता है तो वन होता है, यानी कॉस कितना डिग्री हो गया पाई बाय थ्री, तो पाई बाय थ्री जो हो गया मेरा कितना तो साठ डिग्री। अब कॉस साठ का मान क्या बन जाता है तो वन बाय टू हो जाता है। तो जिस ऑप्शन में वन बाय टू होगा वो हम दे सकते हैं। ऑप्शन नंबर किस में वन बाय टू है, ऑप्शन नंबर सी में, आपका आंसर सी हो गया। अगला क्वेश्चन नंबर हम देखते हैं कितना इक्यावन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्यावन और बावन दोनों एक साथ हम खींच लेते हैं। क्या कर रहा है क्वेश्चन इक्यावन बावन। क्वेश्चन इक्यावन कह रहा है कि कॉट तेरह, कॉट सत्ताईस, कॉट पैंतालीस, कॉट तिरसठ, कॉट सतहत्तर। अब याद रखिएगा हमेशा अगर तेरह संख्या कॉट तेरह को हम किससे तुलना कर सकते हैं, तो सतहत्तर से तुलना कर सकते हैं। कॉट तेरह को कॉट सतहत्तर, अगर ये दोनों को एक साथ तुलना करेंगे तो उसका मान हमेशा वन होगा। उसके बाद सत्ताईस को और तिरसठ को एक साथ तुलना करेंगे तो उसका मान एक हो जाएगा, और कॉट पैंतालीस का मान जो होगा वो एक हो जाएगा। अब ये दो संख्या को हम चेंज करेंगे और बाद में की जो संख्या दिखेगा उसको उसी तरह हम छोड़ देंगे। अब ये दो संख्या को अगर हम चेंज करते हैं तो ये याद रखिएगा बन जाता है क्या, कॉट 90 डिग्री माइनस सतहत्तर डिग्री। अब देखिए कॉट 90 डिग्री माइनस सतहत्तर डिग्री का मान क्या होता है, तो टेन सतहत्तर डिग्री हो जाएगा। उसी प्रकार यहाँ सत्ताईस को अगर ले लेंगे तो ये बनेगा कॉट 90 डिग्री माइनस तिरसठ डिग्री। उसके बाद कॉट पैंतालीस का पैंतालीस ही छोड़ देंगे, कॉट पैंतालीस। उसके बाद कॉट तिरसठ है तो उसको वही छोड़ देंगे। उसके बाद कॉट सतहत्तर है तो उसको भी हम वही छोड़ देंगे। अब ये कॉट 90 डिग्री माइनस थीटा का मान क्या होता है, टेन थीटा होता है। ये बन जाएगा टेन सतहत्तर डिग्री इंटू बन जाएगा टेन तिरसठ डिग्री, फिर हो जाएगा कॉट पैंतालीस डिग्री, फिर हो गया मेरा कॉट तिरसठ डिग्री इंटू कॉट सतहत्तर डिग्री। अब टेन सतहत्तर और कॉट सतहत्तर का मान क्या होता है, एक होता है। टेन तिरसठ और कॉट तिरसठ का मान एक होता है और कॉट पैंतालीस का मान एक हो गया। अब सब संख्या गुना करेंगे तो वन गुना वन गुना वन कितना हो जाएगा मेरा, वन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर किस में चल जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बावन देखते हैं। बावन करा है निम्नलिखित में से निम्नलिखित को त्रिकोणमितीय अनुपात के संदर्भ में इनका मान ज्ञात करें। जब इसका हमेशा मान ज्ञात करेंगे तो यहाँ क्वेश्चन दे चुका है कि sine A plus cos A one minus sine A into cos A. अब ये संख्या को अगर हम बना लेते हैं तो एक मिनट देखिएगा, थोड़ा सा ऊपर वाला को हम मिटा देते हैं। अब ये संख्या यहाँ पे हमेशा ले लेते हैं। यहाँ पे क्या कर रहा है कि sine A sine A plus cos A, ठीक है, sine A plus cos A, उसके बाद दे चुका है one minus sine A into cos A, यानी कि one minus sine A into cos A. अब कहता है इसको त्रिकोणमिति के रूप में ही लाने के लिए, मतलब साइन है तो सबको साइन थीटा के रूप में हम ला सकते हैं या तो कॉस थीटा के रूप में ला सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए क्या बन जाएगा, sine A plus cos A into, अब वन का हमेशा फार्मूला क्या होता है याद रखिएगा, वन का तो ये होता है sine square theta plus cos square theta का मान क्या होता है, वन होता है। जहाँ वन रहेगा वहाँ हम दर्शा सकते हैं sine square theta plus cos square theta. अगर sine square theta plus cos square theta यहाँ दर्शाएंगे तो ये बन जाएगा मेरा sine square A plus cos square A, फिर माइनस जो दिखता है वो हो जाएगा, ये बन जाएगा sine A into cos A बन जाएगा। अब देखिए ये किसका फार्मूला बन गया, तो ये बन गया A cube plus B cube, A cube minus B cube का, यानी A cube plus B cube का, सॉरी। अब यहाँ पे हम लिख सकते हैं ए माइनस बी का, यानी A cube minus B cube का फार्मूला क्या होता है, तो ए माइनस बी ठीक है, इंटू होता है A square plus A B plus B square. अगर निगेटिव रहता तो हमेशा वैल्यू क्या होता है, पॉजिटिव होता है। अब दूसरा होता है A cube plus B cube का फार्मूला, तो ए प्लस बी इंटू होता है A square minus A B plus B square. अब देखिए यहाँ पे A plus A cube plus B cube का फार्मूला क्या होता है, तो A plus B into A square minus A B plus B square. यहाँ वही चीज़ दिखता है, sine A plus cos A, यानी A plus B into A square plus B square minus A into B. ये किसका फार्मूला बन गया, तो A cube minus B cube का बन गया। तो इसका मतलब इसका आंसर क्या बन जाएगा मेरा, ये बन जाएगा कि sine, sine cube A plus cos cube A. अब ये जिस ऑप्शन में दिखेगा वही आपका आंसर हो जाएगा, यानी sine A cube plus cos A cube. तो ऑप्शन नंबर किस में चल गया, तो ऑप्शन नंबर ए चल गया, यही आपका आंसर हो गया। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। हम्म।